वहीं Delhi NCR में घना कोहरा छाया हुआ है। बड़ी खबर, कोहरे की वजह से विजिबिलिटी पर एक बड़ा असर देखने को मिला है। बड़ी खबर जहां आपको बता दें, मौसम विभाग ने Yellow Alert भी जारी कर दिया है और Delhi NCR में शीत लहर को लेकर Yellow Alert जारी किया गया है। साथ ही आपको ये भी बताते चले कि अगले पांच दिनों तक Yellow Alert यूं ही जारी रहेगा, क्योंकि Delhi NCR में शीतलहर को लेकर Yellow Alert जारी किया गया है और जो बाहर सफेद मोटी परत चादर यहां पर देखने को मिल पा रही है घने कोहरे की, उसको लेकर विजिबिलिटी कई इलाकों में शून्य नजर आ पा रही है, जिसकी वजह से कई तरह की परेशानियों का सामना फिलहाल लोगों को करना पड़ रहा है। अगले पांच दिनों का जिक्र किया जाए तो आईएमडी यानी कि मौसम विभाग की तरफ से Yellow Alert जारी कर दिया है, यानी अभी ठंड और बढ़ेगी और जो ठिठुरन है उससे लोगों को निजात मिलने वाली नहीं है। ऐसे में आपको बता दें, जब अल सुबह से घना कोहरा छाया हुआ है, उसके बाद से तमाम तरह की जो तस्वीरें हैं वो लगातार सामने आई। दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, एक आपको जयपुर की तस्वीरें दिखा रहे हैं, वहीं दूसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं राष्ट्रीय राजधानी Delhi की। पहली तस्वीर में आप देख सकते हैं सूर्य देवता के हल्के फुल्के दर्शन होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन जो कोहरा है वो छाया हुआ है। राष्ट्रीय राजधानी Delhi का जिक्र किया जाए तो Delhi के कई ऐसे इलाके जहां पर विजिबिलिटी पूरी तरह से शून्य हो चुकी है, बेहद कम मापी जा रही है, लेकिन लोगों को इस दौरान कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जो वाहन है वो रेंगते हुए नजर आ रहे हैं, उन्होंने अपनी स्पीड में, जो वाहनों की स्पीड है उसमें वो फिलहाल धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है। लगातार वो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन के जरिए आप तक साझा कर रहे हैं, जहां मौसम विभाग की तरफ से भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। ये वाराणसी और राजधानी भोपाल की तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। वाराणसी और राजधानी भोपाल में भी कुछ इसी तरह का नजारा, हालांकि राजधानी भोपाल का जिक्र किया जाए तो वहां पर फिलहाल जो कोहरा है वो ज्यादा घना नहीं है और ऐसे में विजिबिलिटी भी ठीक-ठाक ही नजर आ रही है और ऐसे में लोग अलाव का सहारा लेते हुए नजर आ रहे हैं। जो इस वक्त सच्चा मित्र है वो फिलहाल लोगों के लिए अलाव बना हुआ है।